प्यारी साध संगत जी, प्यार से कहिए धन्यकार जी। आओ प्यारी साध संगत जी, आज का विचार कि जानत है पर मानत नहीं, मानस है मनमोद, जगत चबैन का काल का कुछ मुख में कुछ खुद। आओ प्यारी साध संगत जी, कह रहे हैं कि वास्तविक सत्य तो इंसान जानता है लेकिन मानता नहीं। उसे पता भी है, कबीरदास जी कह रहे हैं कि उसे पता भी है कि ये संसार काल का चबैना है, कुछ को तो खा चुका है, यानी कुछ को तो कब्रिस्तान में सो गए, कुछ चिता में जल गए, कुछ डूब गए। आओ प्यारी साध संगत जी, और कुछ को ये खाने वाला है, लेकिन इंसान जानता है पर मानता नहीं। अब मानता क्यों नहीं प्यारी साध संगत जी? क्योंकि प्राचीन समय के कुछ ऐसे कर्म ऐसे हैं कि वो उसके कर्म ही उसको निकलने नहीं दे रहे हैं। फिर उसे समय के सदगुरु की जो शरण ना मिली, आप जैसा कोई तत्ववेता संत उसके पास ना आया, तो प्यारी साध संगत जी इसलिए वो मानता नहीं। तो वास्तव में तो कि ज़िंदगी तो बेवफा है, एक दिन ठुकराएगी, अरे मौत महबूबा है मेरी संग लेकर के जाएगी। अब ये जो अल्फाज है, ये जो शब्द हैं, ये तो ब्रह्मज्ञानी संत कहते कि मौत तो महबूबा है, साथ लेकर के जाएगी, डरने वाली बात क्या है। आओ प्यारी साध संगत जी, तो होता क्या है, जब सरकारी ऑफिसर बनता है इंसान तो पता चलाता है साठ बासठ साल की अवस्था में रिटायर हो गया, तो उसके बाद नोटिस आता है जो कि सरकारी बंगला मिला होता है कि भाई साहब आपको ये बंगला खाली करना है, तो उसे पता है भाई खाली करना। जो इंसान जो ऑफिसर सही से खाली कर देता सही है, वरना उसके लिए क्या होता है, पुलिस बुलानी पड़ती है, खाली तो करना ही पड़ेगा। आओ प्यारी साध संगत जी, ये जो बिल्डिंग है शरीर रूपी, ये आपको छोड़नी तो पड़ेगी। जब नोटिस आते हैं परमात्मा की तरफ से, नोटिस कैसा कैसा आता है कि हार्ट अटैक आ गया, तो सब पता ये चला कि भाई नोटिस आ गया, ये आपका शरीर नहीं है। तो आओ प्यारी साध संगत जी, जो इंसान जो भी भक्त संत जो होते हैं ना, उन्हें ये पता होती है संतों को, ये किराए का घर है, एक ना एक दिन तो जाना ही पड़ेगा, है ना। जब मौत तुझको आवाज़ देगी तो घर से बाहर निकलना पड़ेगा। तो ये जो है ना शरीर जो है, ये जो बिल्डिंग है, ये किराए का घर है, हमें बाहर आखिर एक दिन एक दिन परमात्मा के पास जाना है। तो समय रहते हुए फिर जाना कहाँ है? परमात्मा के पास। अब परमात्मा है कहाँ, ये जो हम समय के सदगुरु के द्वारा ही हमें पता चलता है संत महात्माओं। तो आओ प्यारी साध संगत जी, हमें कभी भी अपनी वाणी से, अपने शरीर से, मन से किसी को भी हर्ट नहीं करना है, क्योंकि हर्ट करना है तो फिर हम यानी फिर हम सदगुरु के प्यारे नहीं होंगे। तो हमें क्या करना है, हमें इन तीनों चीज़ों पे, वाणी पे, शरीर पे, मन पे कंट्रोल करते हुए अपने जीवन को सदगुरु के समर्पित करते हुए और इस शरीर को के पहले प्रण में तन मन धन निरंकार का, वास्तव में निरंकार का इसे सौंप दिया तो हमारी सारी तकलीफें ही मिट जाएंगी संत महात्माओं। एक बार तन मन धन सौंप करके देखिए तो वास्तव में फिर छुटकारा मिल जाएगा। आपको कोई गाली देता, आपको कोई आपके साथ अवहेलना करता, डिसरिस्पेक्ट करता, तो आप समझ लीजिए आपका तो है ही नहीं, तो डिसरिस्पेक्ट किसका कर रहा है? तू जाने तेरा काम जाने, हे सदगुरु तू मेरा सच्चा यार है, तू जाने तेरा काम जाने। और जब एक संत महात्मा अगर किसी अरदास लगा दे ना परमात्मा से, तो प्यारी साध संगत जी फिर उसकी वो बात सत्य हो जाती है। तो हमें किसी का बुरा भी नहीं सोचना संत महात्माओं। यदि हमारे लिए कोई बुरा करता है तो हमें उसके प्रति बुरा नहीं सोचना, ये मेरा सदगुरु सिखलाता, हमें उसके लिए भी भला ही मांगना है।
कि भला मांगता हूँ मैं सारे ज़माने के लिए, कर भला तू दाता सारे ज़माने के लिए। कि Nirankari mission भाई क्या चाहता है, अरे देश में अमन व सुकून चाहता है, रहे मिलकर हिंद के हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, बस यही चाहता है। तो प्यारी साध संगत जी, अपना जीवन प्यार से गुजारते हुए, सदगुरु के चरणों में अर्पित करते हुए और इसका सुमरन करते हुए अपने जिएंगे तो वास्तव में निखार आ जाएगा। प्यारी साध संगत जी, प्यार से कहिए Dhan Nirankar ji.